ಹಾಗಾಗಿ ಯಲಬುರ್ಗದ ಜನತೆಯಲ್ಲಿ ಕೇಳ್ತೇನೆ, ನೀವು ಆಂಜನೇಯನನ್ನು ಪೂಜೆ ಮಾಡ್ತೀರಾ, ಟಿಪ್ಪುವಿನ ಭಜನೆ ಮಾಡ್ತೀರಾ? ಆಂಜನೇಯನ ಪೂಜೆ ಮಾಡ್ತೀರಾ, ಟಿಪ್ಪುವಿನ ಭಜನೆ ಮಾಡ್ತೀರಾ? ಹಾಗಾದ್ರೆ ಟಿಪ್ಪು ಭಜನೆಯನ್ನ ಮಾಡುವವರನ್ನ ಕಾಡಿಗೆ ಓಡಿಸ್ತೀರಾ ಇಲ್ಲ?
वहां पर बीजेपी के अध्यक्ष ने कहा कि हम उनको मिटा देंगे, मार देंगे जो Tipu Sultan का नाम ले रहे हैं। मैं Tipu Sultan का नाम ले रहा हूं, क्या करोगे तुम बोलो, मारोगे मुझे?
Karnataka बीजेपी के सरबराह Nalin Kumar Kateel ने अपने एक भड़काऊ बयान में कहा है कि Tipu Sultan से मोहब्बत करने वालों को रियासत कर्नाटक में नहीं रहना चाहिए। कर्नाटक में मुनक़िदा एक जलसे आम से खिताब करते हुए उनके इस बयान पर उनका ये बयान रियासत में मौज़ू बहस बन गया है। बीजेपी के सरबराह Nalin Kumar Kateel ने लोगों से Tipu Sultan से मोहब्बत करने वालों को कर्नाटक से निकालने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि यहाँ सिर्फ राम भजन करने वाले और भगवान हनुमान की पूजा करने वाले ही रहेंगे। उन्होंने Tipu Sultan के तमाम चाहने वालों को मार डालने का भी पार्टी कारकुनों को मशवरा दिया। जो भी Tipu Sultan की औलाद है उन्हें इस सरजमीन से भगाकर जंगलों में भेज दिया जाएगा। कटील ने कर्नाटक असम्बली इंतखाबात को Tipu Sultan और सावरकर के दरमियान लड़ाई करार दिया। कटील पहले ही ये इल्ज़ाम लगाया था कि कांग्रेस ने गैर ज़रूरी टीपू जयंती मनाने की इजाज़त देकर सावरकर की तौहीन की है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था कि कांग्रेस ने गैर ज़रूरी टीपू जयंती मनाने की इजाज़त देकर सावरकर की तौहीन की है। Nalin Kumar Kateel एक ऐसे वक्त में ये भड़काऊ बयान दिया है जब मई के आखिर में कर्नाटक असम्बली इंतखाबात होने वाले हैं। Nalin Kumar Kateel के इस बयान पर सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन बैरिस्टर Asaduddin Owaisi ने कहा है कि मैं Tipu Sultan का नाम ले रहा हूँ, क्या करोगे तुम बोलो, मुझे मार दोगे? बोलो कहाँ पर आऊँ, कर्नाटक में आऊँ? रियासत कर्नाटक में Tipu Sultan को लेकर बीजेपी की जानिब से पैदा किए गए तनाज़े पर सदर मजलिस ने शदीद रद्द अमल ज़ाहिर किया है। वाज़ेह रहे कि कर्नाटक बीजेपी के सरबराह Nalin Kumar Kateel ने अपने एक भड़काऊ बयान में कहा था कि Tipu Sultan से मोहब्बत करने वालों को रियासत कर्नाटक में नहीं रहना चाहिए। उन्होंने Tipu Sultan के तमाम चाहने वालों को मार डालने का भी पार्टी कारकुनों को मशवरा दिया था और कहा था कि जो भी Tipu Sultan की औलाद है उन्हें इस सरजमीन से भगाकर जंगलों में भेज दिया जाएगा। तेलंगाना पुलिस ने आंध्र प्रदेश की एक दरगाह के इंचार्ज को गिरफ्तार कर लिया है, जिसने हैदराबाद की एक उन्नीस साल लड़की से शादी करने का वादा किया था और फिर शादी से पहले दवाखाने में शरीक हो गया। बताया गया है कि बाबा ने मुबैना तौर पर लड़की के अंदर मौजूद जिन भूत भगाने के लिए उससे शादी करने को कहा था। बाबा का नाम शाह गुलाब नक्शबंदी हफीज़ पाशा बताया जाता है, जो आंध्र प्रदेश के ज़िला नेल्लूर के ए एस पेट में वाक़ एक दरगाह का इंचार्ज है। उसकी उम्र पचपन बरस बताई गई, जो उन्नीस साल की लड़की से शादी करने वाला था। उसकी दो बीवियां और तीन बच्चे हैं। लोगों को भूतों और असरात से नजात दिलाने की आड़ में वो खुसूसी रसूमात अदा करता है। दोस्तों, इस पर आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए।